अगर अपन Gujarat की बात करें, 20-21 लाख हेक्टर में सूक्ष्म सिंचाई पद्धति पहुंच चुकी है। उसमें से करीब 2 लाख फार्मर के पास में Jain Irrigation की पद्धति अपनाया हुआ है। Gujarat की प्रॉस्पेरिटी में Jain Irrigation ने केले का प्लांट दिया है, पोमेग्रेनेट का प्लांट दिया है, अभी हम आलू का बीज भी दे रहे हैं, हमने मौसम्बी भी चालू किया है, हमने जामफल गुआवा दे रहे हैं हम। पिछले 3-4 साल से हम मैंगो का प्लांट भी दे रहे हैं। किसानों की जो पहली पसंद है वो हमेशा Jain Irrigation रहती है, क्योंकि उनको क्वालिटी का पता है। अगर अपन Gujarat की बात करें तो Gujarat में खेती का जो रकबा है वो करीब खरीफ का 85 लाख हेक्टर के आसपास का है। उसमें से 40 से 42 लाख हेक्टर में जो पानी का पियत की व्यवस्था है और बाकी में पानी का पियत की व्यवस्था नहीं है। अब ये 40-45 लाख हेक्टर में से करीब करीब 20-21 लाख हेक्टर में सूक्ष्म सिंचाई पद्धति की पहुंच चुकी है। उसमें हर एक पद्धति है, टपक पद्धति भी है, मिनी फुहारा पद्धति भी है और बड़े फुहारा जो ओवर स्प्रिंकलर जिसको बोलते हैं वो भी है। और ये जो 20 लाख हेक्टर है उसमें से करीब 2 लाख फार्मर के पास में Jain Irrigation की पद्धति अपनाया हुआ है। तो Jain Irrigation का सूक्ष्म सिंचाई पद्धति किसानों को अपनाने में बहुत बड़ा योगदान रहा है। खास करके हमारा जो मुख्य काम है वो हम किसानों को खाली सिस्टम नहीं बेचते, सिस्टम के बाद में वो सिस्टम को कैसे यूज़ करना, उससे कैसे ज़्यादा बेनिफिट लेना, उसका मेरिट में कैसे यूज़ करना, उस एग्रोनॉमी के हिसाब से हम पूरा उनको समझन देते हैं। अगर अपन बात करें कि किसान, अगर कोई किसान खेत ले रहे हैं और उसको एक दिन में अभी ये कपास को 2 लीटर पानी की ज़रूरत है तो डेली 2 लीटर पानी देना चाहिए। ऐसा नहीं आज 8 लीटर दे दिया और बाद में 3 दिन के बाद देंगे, क्योंकि ये पाक है, जीवंत है। जैसे अपनों को पानी की ज़रूरत डेली पड़ती है, ऐसा प्लांट को भी डेली पानी की रिक्वायरमेंट रहती है। इसी तरह हम किसानों को समझा के पानी टपक का कैसे यूज़ होना चाहिए वो समझाया, और आज किसान को ज़्यादा हमको समझाना नहीं पड़ रहा है। पूरा किसान अपने आप को टपक ले रहे हैं। पहला जब हम स्टार्ट किया था 2005 में, 2005 से पहले, तब किसानों को समझाना पड़ता था कि भाई अब टपक के ये फ़ायदा होता है, टपक लगाने से आपका उत्पादन बढ़ेगा, पानी कम लगेगा, निंदामन नहीं होगा। लेकिन आज हमको ये समझाना नहीं पड़ रहा है। हम अभी हर एक किसान को शिक्षित कर दिया है कि भाई टपक से आपको बेनिफिट है। दूसरा, हमने किसानों को ये समझाया कि भाई टपक लेने के बाद आपको उनका यूज के लिए पूरा बेनिफिट लेना है उत्पादन में। उत्पादन में बेनिफिट कहाँ से मिलेगा कि टपक सिंचाई के थ्रू वो पूरा जो खातर है वो उसके थ्रू देगा। अब ऊपर से खातर देगा, वो खा-, खाद डालेगा तो वो खाद जो है पूरा प्लांट यूज नहीं कर सकता है।
यूरिया अगर ऊपर से डालेगा तो अस्सी टका जो है या लीचिंग हो जाएगा, ऊपर से बाष्पीभवन हो जाएगा। लेकिन अगर वो टपक के थ्रू डालेगा दूसरा कोई भी फर्टिलाइज़र तो वो पूरा उनका रूट तक ही जाएगा और पूरे का अस्सी टका तक यूज हो पाएगा। और ये सब समझाने के बाद आज किसान इतना सक्षम हो चुके हैं कि भाई उनका प्रायोरिटी क्या है, उनको कैसे उत्पादन बढ़ाना है। वो टपक के थ्रू उत्पादन बढ़ा के उनका जो पैसे की बचत हो रहा है उससे अपना उद्योग की तरफ भी मुड़ रहे। आज Gujarat में जितना भी उद्योग है उसमें से लगभग 60 या 70 या 80 परसेंट लोग जो है वो खेती वाले हैं। खेती के पैसे से ही उन्होंने अपना उद्योग बसाया और आज अपना Gujarat को यहाँ तक ले, ला, ले, ले जा चुके हैं। तो पूरा Gujarat में अगर टपक सिंचाई हो जाएगा तो आज भी प्रॉस्पेरिटी उससे भी ज़्यादा बढ़ सकता है। यहाँ पे Gujarat में एक नर्मदा डैम है। नर्मदा डैम के थ्रू भी जो उनकी कैपेसिटी है वो करीब करीब अठारह लाख हेक्टेयर में पानी देने की कैपेसिटी है। हमने Gujarat सरकार को भी इंसिस्ट किया है, समझाया है कि भाई आप ये जो पूरा पानी है टपक के थ्रू दोगे तो अठारह हज़ार अठारह लाख हेक्टेयर की जगह पे छत्तीस लाख हेक्टेयर या चालीस लाख हेक्टेयर में पूरा हो जाएगा। उसके लिए हमने एक Gujarat सरकार के साथ में मिलकर एक प्रोजेक्ट भी किया है जो 180 करोड़ का 50 लाख हेक्टेयर में बड़ौदा के आसपास का जो हमको डिस्ट्रिक्ट तालुका मिले थे, वहाँ पे हर किसान के खेत तक हमने पानी का पाइपलाइन सरकार के साथ सरकार का प्रोजेक्ट से पानी का पाइपलाइन रखा दिया रख दिया है और वहाँ से डायरेक्ट सीधा आप किसान drip irrigation लगा के वो जो सर नर्मदा का पानी है उसको ड्रिप में डायरेक्ट यूज़ कर सकते हो। हम टपक सिंचाई के साथ में क्रॉप में भी काम करते हैं। अभी अगर अपन आलू की बात करें तो आलू का क्रॉप में जितना भी मिनी फुहारा है उसमें से पचास टका से ऊपर का जो मिनी फुहारा है वो Jain Irrigation का है। और अभी हमने रिसेंटली दो साल से आलू का बीज देना भी शुरू किया है, जिससे किसानों को अच्छी क्वालिटी का बीज भी मिल पाए और उसमें अच्छी क्वालिटी का सिस्टम भी मिनी फुहारा का मिल मिल सकता है। ऐसा हमने कच्छ में आज से 20 साल पहले प्रोमोग्रेनेट जो दाड़म के क्रॉप का प्लांटेशन लगवाना शुरू किया, टिश्यू कल्चर। और ये टिश्यू कल्चर का प्लांट की अपने वजह से किसानों को इतना उत्पादन मिला कि आज जो कच्छ की समृद्धि है उसमें Jain Irrigation का दाड़म का पाक का बहुत बड़ा योगदान है। तीसरी अगर बात अपन करें तो आज बनाना का जो पौधा है हम करीब एक सवा करोड़ के आसपास किसानों को Gujarat में दे रहे। बनाना के थ्रू सेंट्रल साउथ Gujarat का किसानों की जो प्रॉस्पेरिटी है, जो आवक है, वो इतना बढ़ा है कि भाई जो नॉर्मल खेती करते थे उससे आज उनका जो प्रॉफिट है वो दो गुना या तीन गुना हो रहा है। उसका वजह है कि Jain Irrigation का जो टिश्यू का प्लांट लेके उनको उत्पादन मिलता है, उनको डिजीज़ नहीं आता है, उसको रोग रोग नहीं आता है, ऐसा दूसरा पौधों में कहीं भी उसको देखने को नहीं मिलता है। तो आज Gujarat की प्रॉस्पेरिटी में Jain irrigation ने प्लांट भी दिया है, केले का प्लांट दिया है, पोमेग्रेनेट का प्लांट दिया है, अभी हम आलू का बीज भी दे रहे हैं, हमने मौसम्बी भी चालू किया है, हमने जामफल गुआवा भी दे रहे हम। तो किसानों को टपक के साथ साथ में जो बागायती पाक या जहाँ पे जो रिक्वायर ज़रूरत है वहाँ पे हम उसको टिश्यू का प्लांट भी पूरा कर रहे हैं। पिछले तीन चार साल से हम मैंगो का प्लांट भी दे रहे हैं, जिससे किसान को जो पहले पाँच साल के बाद उत्पादन आता था वो ढाई साल में उत्पादन आ जाएगा और नंबर ऑफ प्लांट जो है उनका वो तीन या चार गुना बढ़ जाएगा और उनका एरिया के हिसाब से प्लांट है उससे जो अभी अपन नया प्रैक्टिस से करीब करीब डबल उत्पादन हो रहा है। Gujarat में Jain Irrigation का आज के डेट में अगर बात करें तो किसानों की जो पहली पसंद है वो हमेशा Jain Irrigation रहती है, क्योंकि उनको क्वालिटी का पता है। एक एग्जांपल देता हूँ आपको, अभी Gujarat में या हर जगह पे इंडिया में जिसका सात साल पूरा हो जाता है, જેના સાત વર્ષ પૂરા થઈ ગયા છે એમને બીજી વખત ટપક લેવા માટેનું સરકાર સબસિડી આપે છે। હવે જ્યારે અમે અમારા જ ખેડૂતો Jain Irrigationના ખેડૂતો હોય અને એમને સાત વર્ષ પૂરા થઈ ગયા અને આપણે પૂછીએ કે ભાઈ તમારા સાત વર્ષ પૂરા થઈ ગયા છે, તમારે સિંચાઈ ટપક લેવી હોય તો બીજી વખત તમને નળી મળી શકે છે, તો અમને એવો જ રિપ્લાય આવે છે કે હજી તો બીજી પાંચ વર્ષ ચાલશે ભાઈ। તો એ એક એક્ઝામ્પલ છે કે સાત વર્ષ પૂરા થઈ ગયા પછી Jain Irrigationના ખેડૂતને બીજી વખત ટપક લેવાની જરૂર પડતી નથી। લગભગ લગભગ દસ વર્ષ સુધી બાર વર્ષ સુધીના અમારી પાસે બધા જ કિસાનો છે, એને જૂની સિસ્ટમ જ ચાલે છે। જ્યારે બીજા ખેડૂતને અમે વાત કરીએ Jain Irrigation સિવાયના કે સામેથી આપણે કોઈને ફોન કરીએ તો એ રેડી જ હોય કે અમારે બસ છ વર્ષ પૂરા થયા, અમારે લેવી જ છે, ક્યારે અમને આપશો? તો આ ફરક છે। જૈનના ખેડૂતને સાત દસ વર્ષ થઈ ગયા તો કોઈ ચિંતા નથી, જ્યારે બીજા ખેડૂતને સાત વર્ષ પહેલાં થયા પહેલાં ચિંતા છે કે અમારે બીજી વખત લેવી છે, અમને ક્યારે મળશે હવે।